आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न में पूछा गया है कि अम्लीय वर्षा में कौन कौन से अम्ल उपस्थित रहते हैं। तो दोस्तों हमें बताना है कि अम्लीय वर्षा में कौन कौन से अम्ल उपस्थित होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारी अम्लीय वर्षा है, ठीक है, अम्लीय वर्षा यहाँ पर जो हमारे अम्ल उपस्थित होते हैं उनके हम एक एक करके नाम देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम सबसे पहले जानते हैं कि अम्लीय वर्षा में जो हमारा सबसे पहला और महत्वपूर्ण अम्ल होता है वो कौन सा होता है, वो होता है हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल उपस्थित होता है। और दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल साथ में हमारे पास क्या उपस्थित होता है, साथ में सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ साथ यहाँ पर हमारे पास जो होता है कार्बोनिक अम्ल भी उपस्थित होता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा कार्बोनिक अम्ल, ठीक है, कार्बोनिक अम्ल उपस्थित होता है। अम्ल के बारे में पूछा गया है हमें यहाँ पर, तो हम अम्ल के नाम लिख रहे हैं। साथ में दोस्तों हमारे पास क्या होता है, नाइट्रिक अम्ल भी उपस्थित होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास नाइट्रिक अम्ल। ये तीनों अम्ल दोस्तों हमारे अम्लीय अम्लीय वर्षा में उपस्थित होते हैं। अब दोस्तों हम तीनों के यहाँ पर एक एक करके सूत्र देख लेते हैं कि इनके यहाँ पर सूत्र क्या होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल का हम सूत्र जानते हैं, जिसे अम्लराज भी कहा जाता है, ये होता है हमारा एच टू एस ओ फोर, ठीक है। ये हो गया सल्फ्यूरिक, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र एच टू एस ओ फोर। साथ में कार्बोनिक अम्ल का सूत्र क्या होता है, वो होता है हमारा एच टू सी ओ थ्री, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, सी ओ थ्री कार्बोनेट, कार्बोनेट उपस्थित होता है, इसलिए ये क्या हो गया, कार्बोनिक अम्ल। इसी तरह से दोस्तों नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है, वो होता है हमारा एच एन ओ थ्री, ठीक है। तो ये तीनों अम्ल है दोस्तों जो कि हमारी अम्लीय वर्षा में उपस्थित होते हैं। अब दोस्तों अपने विकल्प को देखते हैं कि कौन सा विकल्प हमारे लिए सही होगा। तो दोस्तों सबसे पहला विकल्प हमें दिया गया है वो है हमारे पास पराऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट, ठीक है। और इसे दोस्तों हम शॉर्ट में किस नाम से जानते हैं, ये होता है हमारा पेन, ठीक है। इसे हम शॉर्ट में पेन के तौर पे जानते हैं, ठीक है। और ये दोस्तों हमारे क्या होता है, द्वितीयक प्रदूषक कहलाता है, ठीक है। और जो कि ये हमारी अम्ल वर्षा में अम्ल का रूप में नहीं होती है, तो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन दोस्तों हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों हमारे पास है एच टू सी ओ थ्री, जो कि हमारे क्या कहलाता है, इसे ही दोस्तों हम जानते हैं कार्बोनिक अम्ल के तौर पे, और ये हमारी अम्लीय वर्षा में अम्ल के रूप में उपस्थित होता है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा अम्ल है ये हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर है एच एन ओ थ्री, जो कि हमारे क्या होता है, नाइट्रिक अम्ल। तो ये भी दोस्तों अम्ल हमारा यहाँ पर अम्लीय वर्षा में उपस्थित होता है, तो ये ऑप्शन भी हमारा सही होगा। साथ में यहाँ पर ऑप्शन डी जो कि है एच टू एस ओ फोर, जो कि कहलाता है सल्फ्यूरिक अम्ल, तो ये भी अम्ल हमारे अम्लीय वर्षा में उपस्थित होता है, तो ये भी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों हमें यहाँ पर बोला गया था कि अम्लीय वर्षा में कौन कौन से अम्ल उपस्थित होते हैं उन्हें हमें बताने थे, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बी सी डी ये तीनों ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएंगे, यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएंगे। और यही दोस्तों में प्रश्न में पूछा गया था, जो कि हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, आई आई टी, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।